मुझसे अक्सर बहुत लोग पूछते हैं कि आप तो गाउं में रहते हैं आप दूद क्यों नहीं बीदे क्योंकि हमारे गाउं में तो गाय की बहुत सेवा होती है गाय को माता माना जाता है तो ऐसा बिल्कुल है नहीं पता यह बस थेओरी है कि गाय हमारी माता है यह देखि इसको दो छोटी-छोटी रस्यों से बांदा हुआ है, ये हिल भी नहीं सकती ठीक से, ये जो बकरी है, दूर बंदी है, ये जो इसका मेमना है, वो अपनी मा तक पहुंच भी नहीं सकता, बस वो उसको देख के रो सकता है, ताकि ये दूद हम ले पाएं, आईए मैं आपको ए जाते हैं तो ये दिखता है हमें, गाये, दो रस्यों पे बंदी है, इसका जो बच्छडा है, वो दूर बंदा है, वो उस तक पहुंच भी नहीं सकता, तो अब किस तरह ये सब जानते समझते देखते हुए दूद पीलू है, आप शहर में रहते हैं, ये सब आपकी नजरो मैं उसे दूद कठा करते हैं, तो ये दूद उस बच्छडे का है ना, जो अपनी मा तक पहुंच भी नहीं पारा, और फिर वो दूद हमारे पर पैकेड में डाल डालके बेचा जाता है, एक हाथ से तो मैं गौ सेवा करता हूं, गौ रक्षा की बात करता हूं, और दूसरी तरफ से दूद के लिए मेरी वजा से ये हो कि एक बच्चे को अपनी मा से दूर रखा जाए, तो मैं कैसे दूद पीऊं?